5G iPhone है आपके पास बट स्टिल आप 5G यूज नहीं कर पा रहे हो, तो किस तरीके से 5G चलेगा आपके iphone के अंदर, इसी के बारे में है आज की ये वीडियो। अब जैसा कि आपको पता है कि 5G जो है कुछ ही दिन पहले इंडिया के अंदर चलने लग गया है और जियो एंड एयरटेल ने कुछ ही सेलेक्टेड सिटीज के अंदर 5G सर्विसेज जो है वो अभी स्टार्ट की है, बट स्टिल जो iphone सपोर्ट करते हैं 5G को वहां पे 5G चल ही नहीं रहा है। अब कौन कौन से iPhones हैं जहां पे हमें 5G मिल जाता है, तो यहाँ पे iphone 12 सीरीज है, iphone 13 सीरीज है, iphone 14 सीरीज है और उसके साथ ही है iPhone SE सेकंड जनरेशन वाला। इसके अलावा किसी भी iphone में आप 5G यूज़ नहीं कर सकते हो। अब अगर बात करें कि क्यों नहीं चल रहा है यहाँ पे 5G इन सारे ही iPhones के अंदर जिनमें 5G सपोर्टेड है, इसका सिर्फ एक रीजन है, वो ये कि आपको एक सॉफ्टवेयर अपडेट चाहिए जो कि apple ने अभी तक पुश नहीं किया है अपने iPhones के अंदर। तो apple ने ऑफिशियली ये कहा है कि दिसंबर के अंदर apple एक सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो रिलीज करने वाला है, जिसके बाद आप लोग अपने iPhones के अंदर 5G को यूज कर पाओगे। क्योंकि जब ये फोन्स रिलीज हुए थे तो उस टाइम के अंदर इंडिया के अंदर 5G सर्विसेज नहीं थी, तो apple ने जो 5G मॉडेम है उसको डिसेबल कर दिया था। तो अब एक छोटा सा सॉफ्टवेयर अपडेट जो है apple कुछ ही दिनों के अंदर आपके लिए लेके आने वाला है, कुछ ही दिन मतलब कि दिसंबर के अंदर। और जब वो सॉफ्टवेयर अपडेट आप लोग कर लोगे उसके बाद आप लोग एंजॉय कर पाओगे 5G अपने फोन्स के अंदर। इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं करना है। तो ये एक सिंपल सा रीजन है। काफी ज्यादा क्वेश्चंस आ रहे थे आप सबके कि भाई 5G नहीं चल रहा है, 5G नहीं चल रहा है, तो 5G इसलिए नहीं चल रहा है क्योंकि सॉफ्टवेयर अपडेट जो है वो अभी नहीं आया है, apple ने डिसेबल किया हुआ है 5G को। तो जैसे ये सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा दिसंबर में, उसके बाद आप लोग 5G यूज कर पाओगे। आई होप जो आपका क्वेश्चन था 5G को लेकर वो हो गया होगा सॉल्व। तो वरी आपको बिल्कुल नहीं करनी है, आपका iphone जो है वो बिल्कुल ठीक है, सिर्फ यहाँ पे आपको वेट करना है सॉफ्टवेयर अपडेट का। और iphone 12 series, iphone 13 series, iphone 14 series and iPhone SE 2 जो है उसके अंदर 5G चलेगा। iPhone 11, iPhone 10s के अंदर 5G नहीं है और ना ही किसी तरीके से आ सकता है। अगर आपको 5G iPhone चाहिए तो iPhone 12 एंड उसके ऊपर वाला कोई भी iphone आपको लेना पड़ेगा। और ये थी मेरी वीडियो 5G को लेके जो आपका क्वेश्चन है उसके ऊपर। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करो, शेयर करो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल मत भूलना, ताकि जैसे ही आए मेरी नई वीडियो आप तक आ जाए उसका नोटिफिकेशन। और Instagram पे जरूर करो फॉलो, मेरी आईडी है I am happy Aujla. सबसे पहले जो अपडेट्स होते हैं मैं Instagram के ऊपर ही करता हूँ शेयर, और एवरी डे रील्स आपको मिल जाएंगी मेरे Instagram के ऊपर, तो Instagram आईडी है I am happy Aujla. और अब इसी नोट के साथ वीडियो को करता हूँ खत्म, मिलूंगा आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।